नमस्कार दोस्तों, AXON CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे class 7 का टॉपिक है दाब या Pressure के बारे में। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें तथा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो शुरू करते हैं दोस्तों, दाब। दाब किसे कहते हैं या दाब क्या होता है? तो किसी वस्तु पर एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला लंबवत बल ही क्या कहलाता है? दाब कहलाता है। कोई क्षेत्रफल दिया गया है, उसके ऊपर लंबवत जो बल लगता है, कोई भी एरिया है, मान लो ये कोई भी एरिया दिया गया है, इस पे लंबवत जो बल लगेगा वो क्या कहलाएगा? दाब। एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले लंबवत बल को ही क्या कहते हैं? दाब कहते हैं। तो दाब का फॉर्मूला क्या हो गया? एफ बाई ए। पी बराबर Pressure से दर्शाते हैं, एफ बराबर बल बटा एरिया, बल अपॉन एरिया। ये फॉर्मूला हो गया किसका? दाब का। एफ को ये क्या हो गया? एफ को, एफ होता है फोर्स या बल, वह ए होता है एरिया या क्षेत्रफल। ये फॉर्मूला होता है दाब का। तो बल का मात्रक ज्ञात कर लेते हैं अपने दाब का। तो न्यूटन किसका मात्रक होता है? बल का। वह एरिया, एरिया या क्षेत्रफल का क्या हो गया? Metre square. न्यूटन बटा मीटर स्क्वायर को क्या बोलते हैं? पास्कल। क्या बोलते हैं? पास्कल। तो दाब का मात्रक क्या हो जाएगा? दाब का मात्रक होता है पास्कल। किसी वस्तु पर लगाया गया दाब वस्तु पर आरोपित बल पर निर्भर करता है। ये फॉर्मूले से ही पता लग रहा है कि किसी वस्तु पर लगाया गया दाब वस्तु पर आरोपित बल पर निर्भर करता है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन कर लेते हैं। किसी वस्तु पर 10 न्यूटन बल 2 वर्ग मीटर क्षेत्रफल पर लग रहा है तो वस्तु पर आरोपित दाब ज्ञात कीजिए। ये थोड़ा सा 2 वर्ग मीटर लंबवत बल लग रहा है, ऐसे कर लेना। तो किसी वस्तु पर 10 न्यूटन बल 2 वर्ग मीटर क्षेत्रफल पर लग रहा है तो वस्तु पर आरोपित दाब ज्ञात कीजिए। बल दिया गया अपने को 10 न्यूटन, क्षेत्रफल दिया गया 2 वर्ग मीटर, तो दाब क्या हो जाएगा? एफ अपॉन ए, दस बटा दो पाँच पास्कल आ जाएगा। ये और ध्यान में रखना, गहराई में, गहराई बढ़ने के साथ साथ द्रव का दाब भी बढ़ता जाता है। वैसे तो एक फॉर्मूला होता है रो जी एच, ये दाब का ये छोड़ देना चाहिए, आप इतना ही ध्यान में रखना। जैसे जैसे गहराई बढ़ेगी, ये एच होती है गहराई, तो ये जितनी बढ़ेगी तो दाब उतना ही बढ़ता है रो जी एच से। तो आप ये लाइन ध्यान में रखना, गहराई बढ़ने के साथ साथ द्रव का क्या बढ़ता है? दाब भी बढ़ता है।
नेक्स्ट बात करते हैं उत्प्लावन बल। तरल तरल में या द्रव में डूबी हुई वस्तुओं पर ऊपर की ओर एक बल कार्य करता है, जिसे क्या कहते हैं? उत्प्लावन बल। जैसे पानी के अंदर बाल्टी डूबी हुई होती है तो अपने क्या होता है, उस पे उसका बाल्टी या पानी का अपने को क्या होता है, भार महसूस नहीं होता है, कम होता है, तो वो ही क्या होता है, उत्प्लावन बल होता है। तरल में डूबी हुई वस्तुओं पर ऊपर की ओर एक बल कार्य करता है, जिसे क्या कहते हैं, उत्प्लावन बल। ये ध्यान में रखना है। तो उत्प्लावन बल वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होता है। उत्प्लावन बल किसके बराबर होता है? जो वस्तु वस्तु अपने पानी के अंदर डुबोई है उसके द्वारा जितना जो द्रव हटाया गया है, जितना द्रव हटाया गया है उसका भार है, उसके बराबर क्या होता है, उत्प्लावन बल होता है। जो भी अपने पानी के अंदर वस्तु डुबोई है या द्रव के अंदर, तो उसके द्वारा जितना उस द्रव या पानी को हटाया जाएगा उसका जितना भार होगा वो ही क्या होता है, उत्प्लावन बल होता है। तो ये स्टेटमेंट के रूप में दे सकता है, उत्प्लावन बल किसके बराबर होता है, तो वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर। नेक्स्ट ये अपने कृषि के बारे में बात करते हैं, फसलों के प्रकार। तो फसलें तीन प्रकार की होती है, रबी की फसल, खरीफ की फसल व जायद की फसल। ये पूरे सातवीं क्लास का पूरे हो गए चैप्टर एक प्रकाश है, उसकी वीडियो वीडियो रिकॉर्डिंग डाली जाएगी अपने यूट्यूब चैनल पर, तो वो अलग से करवाएंगे पूरा पूरा। तो फसलों के प्रकार, ये आठवीं का शुरू हो गया चैप्टर। फसलों के प्रकार, रबी की फसल, खरीफ की फसल व जायद की फसल। तीन प्रकार की फसलें होती है, रबी की फसल, खरीफ की फसल व जायद की फसल। खरीफ की फसल, रबी की फसल शुरू करते हैं। तो यह अक्टूबर से फरवरी के मध्य फसल होती है। अक्टूबर से फरवरी के मध्य जो फसलें होती है उनको क्या कहते हैं, रबी की फसल कहते हैं। अक्टूबर महीने के अंदर रबी की फसल बोई जाती है। फरवरी या मार्च अप्रैल में, मार्च तक ये काट ली जाती है। तो ये कौन सी फसल कहलाती है, रबी की फसल, जो सर्दी के मौसम में होती है। गेहूं, जौ, चना, मटर व सरसों, ये क्या होती है, रबी की फसलें होती हैं। गेहूं हो गया, जौ हो गया, चना, मटर, सरसों, ये क्या होती है, रबी की फसलें। खरीफ की फसल यह जून से सितंबर, जून से अब ये महीना चल रहा है अगस्त, तो यह जून से सितंबर के मध्य जो फसल होती है, तो अब क्या होता है, ज्वार, मक्का, मूंगफली, तिल, मूंग, उड़द आदि ये फसलें कब बोई जाती है, जून से सितंबर के सितंबर लास्ट तक काट ली जाती है। तो ये कौन सी फसलें होती है, खरीफ की फसल होती है। ज्वार, मक्का हो गया, मूंगफली, तिल, मूंग, उड़द आदि।
नेक्स्ट बात करते हैं अपने जायद की फसल। जायद की फसल मार्च से जून के मध्य होती है। इन्हें क्या कहते हैं? जायद की फसलें, जैसे खरबूजा, तरबूज, ककड़ी, लौकी आदि। ये क्या होती है? जायद की फसलें होती है। मार्च से जून के मध्य जो फसल होती है वो क्या होती है? जायद की फसल, खरबूजा, तरबूज, ककड़ी, लौकी आदि। ये क्या होती है? जायद की फसलें। इसके बाद में नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपने बात करेंगे मेटल व नॉन मेटल, धातु व अधातु के भी, अधातु के बारे में। तो आज इस वीडियो के अंदर इतना ही। धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए व चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।